Welcome to the Credence Digital Learning. मैं हूं रश्मि राणा और आज हम बात करेंगे हेलो एल्केन्स और हेलो एरीन्स की। ऑर्गेनिक केमिस्ट्री का टॉपिक है ये। चैप्टर का नाम ही है haloalkanes and haloarenes. Halo word stand for the halogens and alkanes. We know the general formula of alkane is C N H two N plus two. अब इस एल्केन में से हम हाइड्रोजन को हटाएंगे विद हैलोजन, मीन सब्सटीट्यूट करेंगे हम हाइड्रोजन को हैलोजन की हेल्प से। That particular compound is known as haloalkanes. और यही काम अगर हम एरोमेटिक कंपाउंड्स के साथ करते हैं, यानी बेंजीन रिंग अगर हम ले लें एग्जाम्पल, तो वहाँ से अगर हम H को सब्सटीट्यूट कर दें हैलोजन की हेल्प से, then that compound is known as haloarenes. Aromatic haloarenes, aliphatic वाले एल्केन्स वाले हेलो एल्केन्स। ठीक है, तो ये तो हमारा जनरल इंट्रोडक्शंस था कि एक्चुअली हेलो एल्केन्स और हेलो एरीन्स जो नाम आया है वो उसका मीनिंग क्या है। तो haloalkanes and haloarenes are the halogen derivatives of hydrocarbon. Hydrocarbon कौन से? एल्केन या फिर एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन्स। ठीक है, अब हमने कितनी हाइड्रोजन सब्सटीट्यूट करी? अगर हमने एक हाइड्रोजन को हटाया और एक हैलोजन एटम आया, मींस एक hydrogen is substituted by one halogen atom, then that haloalkanes are known as mono haloalkanes. या अगर एरीन्स की बात करी, एरोमेटिक वाले की बात करी, एक हाइड्रोजन हटाया एक हैलोजन आया, तो they are known as mono haloarenes, like bromobenzene. और मोनो हेलो एल्केन का एग्जाम्पल हमारा क्लोरोमेथेन या bromoethane mean C two H five B R, C H three C L, या फिर बेंजीन रिंग के ऊपर ये सी एल, यानी C six H five C L, C six H five B R, means एक हाइड्रोजन को एक एक हैलोजन ने सब्सटीट्यूट किया, इसलिए मोनो हेलो एल्केन्स या मोनो हेलो एरीन्स। ऐसे ही अगर हम दो हेलो, हेलोजन से दो हाइड्रोजन को सब्सटीट्यूट कर दें तो डाई हेलो एल्केन्स और आपका di halo arenes means di bromobenzene, या फिर पोजीशन के हिसाब से कर दें तो वन टू डाई ब्रोमोबेंजीन या ऑर्थोबेंजीन। ये अभी हम I U P S C naming और कॉमन नेमिंग की बात करेंगे तो ये बताएंगे। तो मी कहने का मतलब ये है कि एक हटाया तो मोनो, दो हटाया तो डाई, ऐसे ही तीन हटा देंगे तो।